दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट ने निर्भया के दोषियों के खिलाफ डेथ वारंट जारी करने से इनकार कर दिया है। कोर्ट ने इस संबंध में दया याचिका खारिज करते हुए कहा कि अगर कानून दोषियों को जीने की इजाजत देता है तो उन्हें फांसी पर चढ़ाना भी पाप होगा। दरअसल दिल्ली सरकार की तरफ से कोर्ट में याचिका दायर कर दोषियों के खिलाफ डेथ वारंट जारी करने की मांग की गई थी, ताकि निर्भया के गुनहगारों को जल्द से जल्द फांसी की सजा मिल चुके। कोर्ट में सुनवाई के दौरान भी दिल्ली सरकार की तरफ से पेश वकील ने अपनी दलील में कहा कि अब किसी भी दोषी की कोई भी याचिका किसी भी कोर्ट में लंबित नहीं होगी, लिहाजा कोर्ट नया डेथ वारंट जारी करने के लिए स्वतंत्र है। सरकारी वकील की इस दलील पर कोर्ट ने पूछा कि क्या दोषी दया याचिका और क्यूरेटिव लगाने अभी बाकी है? यह कैसा माना जाए कि दोषी नई याचिका नहीं लगाएंगे? इस पर सरकारी वकील ने कहा कि कोर्ट या तिहाड़ प्रशासन किसी भी दोषी को याचिका लगाने के लिए बाध्य नहीं कर सकते। बता दें कि निर्भया के चारों दोषियों में से अक्षय, मुकेश और विनय अपने कानूनी अधिकारों का प्रयोग कर चुके हैं, जबकि चौथे दोषी पवन ने अभी तक क्यूरेटिव और दया याचिका के अधिकार का प्रयोग नहीं किया है। बावजूद इसके निर्भया के चारों दोषियों के खिलाफ डेथ वारंट जारी करने की मांग की गई। हालांकि कोर्ट इस याचिका से सहमत नहीं दिखा। पटियाला हाउस कोर्ट ने नया डेथ वारंट जारी करने की मांग खारिज कर दी है। सुनवाई के दौरान पटियाला हाउस कोर्ट के अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश धर्मेंद्र राणा ने कहा, जब कानून दोषियों को जीने की इजाजत दे सकता है तो उन्हें फांसी देना पाप होगा। 2012 की निर्भया गैंगरेप के चारों दोषियों मुकेश, पवन, विनय और अक्षय कुमार को फांसी की सजा सुनाई गई। ये चारों तिहाड़ जेल में बंद हैं। इनमें से तीन फांसी के खिलाफ क्यूरेटिव पिटीशन से दया याचिका तक के अधिकार का इस्तेमाल कर चुके हैं और उन्हें कोई राहत नहीं मिली है। अब सिर्फ पवन गुप्ता के पास क्यूरेटिव पिटीशन का विकल्प है। इसी आधार पर कानून का हवाला देते हुए पटियाला हाउस कोर्ट ने नया डेथ वारंट जारी करने से इनकार कर दिया है।